दोस्तों अगर आप ऐसी कोई income कमाते हैं जिस पर आपको income tax लगता है और साथ की साथ आप ऐसी भी income कमाते हैं जिस पर आपको income tax नहीं देना पड़ता है जिसको की हम कहते हैं exempt income तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत important होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप कोई expenses incur करते हैं to earn the exempt income मतलब आपने ऐसा कोई खर्चा किया है जिससे की आप किसी exempted income को earn करते हैं जिस पर आप income tax पे नहीं करते हैं तो उन खर्चों को भी आपको allow नहीं किया जाएगा उन खर्चों का क्या treatment होगा किस तरह से यहाँ पर सारी बाते हैं वो सारी चीजें मैं आपके साथ आज की इस वीडियो में discussion आपके साथ करूँगा तो वीडियो को starting से लेके end तक पूरा देखिएगा ताकि आपको एक एक point अच्छे से समाज आ जाए कि यहाँ पर ultimately law ने क्या explanation दी है और यहाँ पर जो law द्वारा amendment की गई है इस particular section में वो exactly क्या कहती है दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक appeal करना चाहूँगा अगर आप मेरे इस channel पर नए है और आपने मेरा channel अभी तक subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe कर लिजेगा साथ मैं bell icon को भी प्रेस कर दीजेगा ताकि आपको मेरे द्वारा लाईगी latest videos की notifications मिलती रहें मैं मेरे इस channel पर आप सभी लोगों के लिए GST, income tax and related topics पर knowledgeable and informative videos लेके आता रहता हूँ तो आईएगा आज का discussion आपके साथ स्टार्ट करता हूँ जिसमें मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ section 14 एके बारे में जो ultimately बात करता है ऐसे खर्चों को disallow करने की जो खर्चे आपने anchor किये होते है to earn the exempt income देखिए law यहाँ पर basically बात कहना चाहता है कि अगर आपने कोई income कमाई है जिस income पर आपको income tax नहीं pay करना पड़ता है इसका मतलब वो आपकी income exempt है तो उसके जो corresponding expenses होंगे वो expenses भी आपको claim नहीं करने दिये जाएंगे सीधा सा मतलब आप समझ सकते हैं जब government को income पर कोई tax नहीं मिल रहा है तो सरकार उसके against जो खर्चे हैं आपके उसका भी benefit आपको नहीं देना चाहती है अब आप सोचेंगे कौन-कौन सी income आपकी exempt होती है तो exempted income को income tax में section 10 के अंदर explain किया गया है there are so many incomes which are exempt under the income tax act जिस पर आपको कोई भी income tax pay नहीं करना होता है earlier dividend was exempt under section 10 लेकिन अब क्योंकि dividend exempt नहीं रहा है अब dividend taxable हो गया है but still dividend के अलावा ऐसी बहुत सारी income है जो section 10 में define की गई है कि किन-किन income पर आपको income tax pay नहीं करना होता है तो आईएगा आगी की बात कर लेता हूँ ये basically section 14a ultimately कहता क्या है so section 14a says it provides that no deduction shall be allowed in respect of the expenditures incurred by the assessi in relation to income that does not form part of the total income that is the exempt income it means यहाँ पर सरकार यह कहना चाहती है अगर आपने कोई भी खर्चा किया है ऐसी income को कमाने पर जिस income पर आप income tax pay नहीं करते हैं इसका मतलब वो income आपकी exempt income होती है तो हम उन खर्चों की भी आपको कोई भी deduction यहाँ पर allow नहीं करेंगे ऐसा section 14A हमारे income tax में बात कहता है कि उन खर्चों की आपको deduction नहीं दी जाएगी इस example को समझके देखते हैं कि ultimately यह section कैसे applicable हो रहा है तो देखें मालीजे आप business कर रहे हैं या आप कोई income कमा रहे हैं जो कि non exempted income है और यहाँ पर मैंने रखा है 50,000 रुपे exempted income अब आपने यहाँ पर करें है 65,000 रुपे वो खर्चे जो कि आपने non exempted income को कमाने के लिए खर्च करें थे और आपने 20,000 रुपे का खर्चा किया है exempted income को un करने के लिए तो law यहाँ पर बड़ा clear है जो यह कहता है कि यह जो 20,000 रुपे का खर्चा होगा ये हम आपको disallow कर देंगे इसका मतलब इस खर्चे की आपको deduction नहीं मिलेगी इस खर्चे का आपको benefit नहीं मिलेगा और यहाँ पर जो आपकी income taxable होगी वो 1,15,000 रुपए प्लस 20,000 रुपए टोटल मिलाकर जो income आपकी आई है that is 1,35,000 रुपए वो taxable हो जाएगी और इस में स ये 50,000 भी minus कर दिये जाएंगे क्योंकि ये आपकी exempted income है तो ultimately आपको 1,35,000 मैंसे 50,000 और minus करके जो आपका amount बचेगा उस पर आपको income tax pay करना होगा अगर मैं आपसे nutshell में बात करूँ तो ये 1,50,000 रुपए की आपकी non exempted income है और ये non exempted income के against expenses हैं तो आपको जो income tax pay करना होग वो 1,50,000 रुपए minus 65,000 रुपए जो भी आपकी income बचेगी वो income आपकी taxable हो जाएगी तो यहाँ पर कोई confusion नहीं है दोस्तो बड़ी ही clear सी situation है अगर आपने कोई income कमाई है उसके against आपने कोई खर्चे किये हैं तो वो जो खर्चे होंगे वो आपके disallow कर दिये जाएंगे उ इसका मतलब यह 20,000 रुपए का आपको कोई भी benefit नहीं मिलने वाला है लेकिन अब यहाँ पर एक issue arise हुआ और यह issue ऐसा नहीं है अभी हाल ही में arise हुआ है यह issue काफी समय से arise होता हुआ आ रहा है और यहाँ पर CBTT द्वारा एक circular भी लाया गया था इस issue को resolve करने के लिए अब circular क्योंकि आपको पता है कभी भी assessi के उपर binding नहीं होते हैं यह binding होते हैं on the department तो assessi in circulars को challenge किया करता था in the court अब पहले समझ लेते हैं issue क्या था उसके बाद फिर समझते हैं कि court का opinion क्या आया यहाँ पर तो over the year dispute have been arising in respect of whether the disallowances under section 14A of the act can be made in cases where no exempt income has been accrued arisen or received by the assessi during an assessment year तो issue यहाँ पर यह आया दोस्तो कि अगर assessi ने कोई exempt income नहीं कमाई है और वहाँ पर उसने ऐसे खर्चे करे हैं जो कि exempt income को कमानी के लिए किये जाते हैं तो क्या उन खर्चों की उस case में उसको deduction दी जाए कि क्या उसको benefit दिया जाएगा आईए इसी बात को एक example के थुरू समझते हैं माल लीजिए आप profit and loss account देख रहे हैं यहाँ पर 10,000,000 रुपे की non exempted income कमाई गई है और exempted income यहाँ पर 0 है लेकिन assessi ने अभी भी 20,000 रुपे खर्च करे हैं to earn the exempt income इसका मतलब उसने income नहीं कमाई लेकिन खर्चे तो उसने फिर भी किये हैं तो अगर मैं section की बात करूँ अगर मैं circular की बात करूँ तो circular यहाँ पर कहता है कि आपको यह 20,000 रुपे की deduction नहीं दी जाएगी तो एक circular CBTT लेके आई थी circular number 5 by 2014 dated 11.2.2014 जिसमें CBTT ने rule 8D clarify किया था और बताया था कि अगर section 14A के अंदर disallowances हो रही है तो आपको खर्चे allow नहीं क income नहीं कमाई है even where the taxpayer in a particular year has not earned any exempted income वहाँ पर भी आपके यह खर्चे disallow कर दिये जाएंगे इसका मलब दोस्तो situation बड़ी clear सी है चाहे आपने exempted income कमाई है या चाहे आपने exempted income नहीं कमाई है इस case में आप देख सकते हैं कमाई गई है और इस case में आप देख रहे हैं नहीं कमा आइंगे लेकिन ऐसा law में नहीं clarify था यहाँ पर CBTT ने circular के थूरू इस बात को clarify किया था आप देख सकते हैं यह वाला circular आया था लेकिन अब इस circular के बाद काफी सारे challenges आए क्योंकि यहाँ पर assesses ने क्या किया इस circular को challenge कर दिया in the courts आपको पता है कि अगर आप किसी चीज को challenge क करना चाहते हैं तो आप CIT appeal then ITAT then high court then supreme court में उसको challenge कर सकते हैं तो यहाँ पर assesses ने multiple courts में इस बात को challenge किया और courts ने unfortunately law की intention को ना समझते हुए law के against ही अपने judgment पास किये so some of the courts has passed the judgment कि अगर आपने कोई exempted income नहीं कमाई है तो उस year में आपके exempted expense मतलब ऐसे खर्चे जो आप exempted income को कमानी के लिए खर्च कर रहे थे वो disallow नहीं किये जाएंगे तो इस बात से issue यह आने लगा कि जो courts की judgment है वो एक different view देने लगी और यहाँ पर जो courts ने interpretation निकाली वो कुछ इस तरह की interpretation निकाली कि if there is no exempted income during the previous year then no disallowances under section 14A of the act can be made for that year court ने यहाँ पर simply एक बात interpret करी उन्होंने बोला कि अगर आपकी कोई exempted income है ही नहीं तो उस case में section 14A लगेगा नहीं और वहाँ पर आपका कोई भी खर्चा disallow नहीं किया जाएगा भले ही वो expense आपने खर्च किया हो to earn the exempted income और भले ही आपने वो expense खर्च किया हो to earn the non-exempted income तो यहाँ पर जो lawmakers की intention थी जो उनका purpose था वो defeat हो रहा था तो ऐसे में काफी साल की struggles के बाद और इन challenges को देखने के बाद finally income tax ने यहाँ पर एक major change किया है अभी recently budget के अंदर उन्होंने एक नई explanation इंसर्ट करी है section 14A के अंदर जिसकी वज़े से अब यहाँ पर यह circular circular नहीं रहेगा it will become a law तो जैसी आप law में explanation डाल देते हैं वो अपने आपने law की तरह से काम करने लगता है तो यहाँ पर propose किया गया है to insert the explanation in section 14A of the act to clarify that और यहाँ पर क्या लिखा गया है आईए इसको एक बार समझते हैं not withstanding anything to the contrary contained in this act the provision of this section shall be apply and shall be deemed to have always applied in a case where the exempted income has not accrued or arisen or has not been received during the previous year relevant to the assessment year and expenditure has been incurred during the said previous year in relation to such exempt income तो यहाँ पर explanation में यह बात बोली गई है कि अगर आपने कोई खर्चा किया है और वो खर्चा आपने किया है to earn the exempted income भले ही आपने कोई exempted income कमाई है या आपने कोई exempted income नहीं कमाई है हम आपके उस वाले खर्चे को जो खर्चा आपने किया होगा to earn the exempted income भली income नहीं कमाई आपने, वो खर्चा भी हम आपका disallow कर देंगे, irrespective of anything contained in any other provision, तो यहाँ पर इनोंने notwithstanding करके section के starting करी, इसका मतलब बाकी सब जगे जो भी लिखा है, वो सब बेकार हो जाएगा, और यह explanation जो कहती है, that will be sufficient, और इस explanation के मताबिक, अगर आप कोई खर्चा करत हैं, जो कि ऐसी income के लिए किया गया है, जो income अपने आप में exempted income होती है, income tax act में, तो वो खर्चे की हम आपको deduction नहीं देंगे, भले ही आपने income कमाई है, या भले ही आपने income नहीं कमाई है, यह खर्चा आपका allow नहीं किया जाएगा, और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दू, this amendment will take effect from the 1st April 2022, इसका मतलब यह वाली जो amendment होगी, वो assessment year 22-23 से applicable हो जाएगी, और साथ की साथ जो आने वाले year होंगे, उन पर भी यह applicable रहेगी, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी राहत यह दी गई है, कि यह retrospective explanation नहीं आई है, यहाँ पर prospective ही आईगी, और यह applicable हो रही है, 1 April 2022 से, तो अगर आपकी case में ऐसी कोई income आती है, जो कि exempted income है, और आप उसके corresponding कोई खर्चे करते हैं, जो कि ऐसी income को कमाने के लिए खर्च किये जाते हैं, जो कि again अपने आप में exempted है, तो आपको इस बात का एक खास ध्यान रखना है, क्योंकि आपके case में section 14A applicable करते हुए, वहाँ पर disallowances की जाएंगी, तो आप properly इन चीज़ों को plan करें, और पहले से पहले अपनी disallowances को करवाएं, ताकि बाद में आपको department के तरफ से किसी भी तरह की problem का या notice का सामना ना करना पड़े, दोस्तो I hope आपको इस पूरा section 14A और उसके साथ में नई वाल project में propose की गई है, और ये 1 April 2022 से applicable हो रही है, ये सारी बाते आपको clear हो गई होगी, और आप अपने in cases में accordingly planning कर पाएंगे, दोस्तो अगर आपको आज की इस वीडियो से related या मेरी किसी भी previous वीडियो या किसी भी topic से related income tax and GSTN related topic में कहीं पर भी आपको कोई query है, कोई doubt है, और आ आप मुझसे मेरे दिये गए phone number पर जो की मेरा whatsapp number भी है, आप इस पर connect हो सकते हैं, आप अपनी query मुझे email कर सकते हैं, even आप मुझसे मेरे facebook account पर या instagram account पर भी जोड़ सकते हैं, मैं definitely इन सब जगे पर आपकी queries answer करता हूँ, और आपके लिए इसी तरह की informative and knowledgeable videos लेके आता रहता हूँ, दोस्तो अगर आप कोई video पसंद आईए तो please video को like कर दीजेगा, साथ में channel को subscribe कर लीजेगा, और bell icon को भी press कर दीजेगा, ताकि आपको मेरे द्वारा लाई गई latest videos की notifications मिलती रहें, और मेरे द्वारा लाई गई कोई भी video आपसे miss ना हो, आज की इस video में इतना ही आप